चोपड़ा तालुका में अनुमोदित कपास के बीच बेचने वाले आरोपी को पुलिस ने डमी ग्रहग बनकर विश्वास में लेकर उसका परदा फाश किया है साथी 4,16,250 के कपास के 333 बीच जब्त किये है और पुलिस आगे की जांच कर रही है चोपड़ा तालुका में एक रुशी विभाग और ग्रामिन पुलिस टेशन की एक सयूकत टीम तालुका के हेट काजीपुरा फाटा और काजीपुरा गाओं में गैर सरकारी अनुमोधित कपास के बीच रुपए में बेचा जाने से डमी ग्राहक बनकर 10 पैकेट और फिर 20 पैकेट लेकर 20 विक्रेता को विश्वास में लिया और घर का निरिक्षन करते समय उनके घर से 333 अवैत कपास बीच के पैकेट मिले 333 कपास के बीच की कीमत 4,16,250 है जिसे पुलिस ने जब्त किया चोपडा ग्रामिन थाने में मामला दर्च किया गया है टीम में जिला गुनवत्ता नियंत्रन निरक्षक अरुन ताइडे तालुका क्रुश अधिकारी दीपक सालूं के क्रुशी सहायक और पुलिस कर्मी शामिल थे आज अमाला सकाई मेले ले गुपत माईचीन साथ प्रुशी विभाग वो चोपडा ग्रामिन शहरपूर स्टेशन मानुजी पियाए साइब आमी दोगानी सयुक्त मुहिम हाकून अच्या है मुहिम में जे मुझे माल साप्रवने तालिला है हा शुर्वातिला आंनी आमाला अत्यल लिह तो एका गैरेज वळ पकीटमेटा अची तुचीन सामिल आनी त्यारं अंतर आमी गैरेज मालकाटवड़ेदा में पठून त्या गना अचा गना द्ढ़ पकीटे गेतली यह आमाला 333 पाकिटार पिंक वाट यहा अनद्रीकुत एस्टीविटी कापसा की अड़लिया है जगता करना दल्या है कुटले के लिए सर कुटले कावला के लिए शुर्वाति ला हतेर नंतर काजिपुरा भाटा नंतर वा काजिपुर गाउ यह सम्कुर्ण तिन सिय पाकिट तर आमाउन के ते यह साड़े बाला शी रुपायला एक टेकेट विक्री के लिए जात होती है जाता अनद्रीत तो आद नुझा जाता है चार लाग शोड़ा दौन ना से अबर अ कर दो को ने अजया अजया अरुपी मतलझ हरी के यारी देगरा लोग हो, दाक, जाक कर दामीं घाक, जाक कर दो मार्व जाक कर दो हो झाल झाल